Season five episode eight start होता है और हमें ट्विंस दिखते हैं। Lalo के बेल के लिए सेवन मिलियन डॉलर्स अब वो बैग में रख रहे होते हैं। नेक्स्ट सीन में Lalo ने सॉल को बुलाया होता है। वो सॉल को पता दे रहा होता है जहाँ सॉल को जाना है और वो पैसे लेकर आने हैं। सॉल उसे बोलता है कि तुम अपने किसी आदमी को वहाँ भेज दो, मैं काम नहीं कर सकता। सॉल को बॉर्डर पर जाना होता है और उसकी फट रही होती है, इसलिए वो मना कर रहा होता है। Lalo भी फिर मान जाता है, पर सॉल फिर से टर्न होता है। वो बोलता है इसके मैं हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स लूँगा। Lalo कतराता है और फिर मान जाता है। सॉल घर पर होता है और किम से बोल रहा होता है कल मुझे जल्दी जाना है, क्लाइंट के लिए मुझे बेल लानी है। किम सीरियस हो जाती है और पूछती है कि ये किसके लिए कर रहे हो। किम को पता होता है कि ये cartel के लिए कर रहा है, तो किम सीरियस हो जाती है और पूछती है कि कितने पैसे तुम लाने वाले हो। सॉल उसे बता देता है कि मैं सेवन मिलियन डॉलर्स लाने वाला हूँ। किम बोलती है कि बहुत ही रिस्की है, ये तुम्हें नहीं करना चाहिए। तुम्हें कितने पैसे मिल रहे हो पर फिर भी तुम्हारे लाइफ का ये खतरा है, तुम ये नहीं कर सकते। सॉल बोलता है कि मुझे कोई भी खतरा नहीं होगा, फटाक से चला जाऊंगा और घर भी आ जाऊंगा। मेरी इतनी खटारा कार है तो किसी को शक भी नहीं होगा कि इसमें सेवन मिलियन डॉलर्स हो गए। नेक्स्ट दिन सॉल फिर उस स्पॉट पर पहुंच जाता है। ट्विंस उसे कुछ भी ना कहे हुए ही वो पैसे दे देते हैं। सॉल अपनी गाड़ी के ट्रंक में वो सब पैसे रखता है और गाना गाते गाते घर जा रहा होता है। तभी वहाँ कुछ लोग आ जाते हैं। उनसे पीछा छुड़ाने की कोशिश करता है और वो छुड़ा नहीं पाता। फिर गाड़ी से उतरने के लिए वो बोलता है और वो उन्हें पैसों की लोकेशन भी बता देता है। वो पैसे निकालते हैं और सॉल को मारने वाले होते हैं, तभी उन पर गोली चल जाती है। सॉल गाड़ी के पीछे छुप जाता है और एक एक कर कर सब लोगों को मार दिया जाता है। ये Mike ही होता है जो स्नाइपिंग कर रहा होता है। Mike सॉल के पास जाता है और बोलता है कि तुम अब सदमे में हो। वो उसे उठने के लिए बोलता है और गाड़ी में बैठाता है। उसे कहता है कि तुम जिंदा हो, इस पर तुम अब फोकस करो। थोड़ी देर बाद उनकी गाड़ी बंद पड़ जाती है। Mike ने जो गोलियां चलाई होती है, इससे गाड़ी पर भी गोली लगी होती है और मशीन बंद पड़ जाता है। वो गाड़ी से पैसे निकालते हैं और उस गाड़ी को वही डंप कर देते हैं। सॉल उस गाड़ी में किम ने उसके लिए जो गिफ्ट दिया होता है कैन, जिस पर लिखा होता है वर्ल्ड्स बेस्ट लॉयर, वो भी निकाल लेता है। उस पर भी गोली लगी हुई होती है। फिर रास्ते में फिर वो नहीं चलते, क्योंकि अगर वो डेजर्ट में चले तो उन्हें कोई ढूंढ नहीं पाएगा। वो पेड़ के नीचे बैठे हुए होते हैं। सॉल बोलता है कि यही हम पैसे दफना देंगे और वापस आकर फिर हमें इसे डिग इन कर सकते हैं। Mike बोलता है कि हमें वो लोग अब भी ढूंढ रहे होंगे। वहाँ फिर उन्हें एक गाड़ी दिखती है। Mike उसे बोलता है कोई भी शाइनी चीज़ हो वो तुम निकाल दो और यही रख दो। उन्हें सॉल की कार मिल चुकी होती है। अब वो पूरी जगह उन्हें ढूंढ रहे होते हैं। पैसों के बैग बहुत ही बड़े बड़े होते हैं, इससे सॉल को बहुत ही तकलीफ होती है। Mike उससे कोऑपरेट नहीं करता उन पैसों के बैग लेने के लिए। फिर वो डेजर्ट से ही चलने लग जाते हैं। जब रात होने लग जाती है तो Mike बोलता है कि हमें यही रुकना है, क्योंकि हम रात में अगर चलेंगे तो इंजर्ड हो सकते हैं। वो रात में बैठे हुए होते हैं और सॉल बोलता है कि किम बहुत ही परेशान हो चुकी होगी। Mike उसे बोलता है कि तुमने उसे क्या बताया है। सॉल बोलता है कि उसे सब कुछ पता है। Mike उसे कहता है कि उसे तुमने नहीं बताना चाहिए था। सॉल उसे अश्योर करता है कि उसे पता है, पर फिर भी वो कुछ भी नहीं करेगी।
Mike को अजीब लग रहा होता है कि गर्लफ्रेंड को ये सब चीज़ें कौन बताता है। सॉल फिर बोलता है कि वो अब मेरी वाइफ है। Mike उसे कॉन्ग्रेचुलेशंस करता है। वहाँ बहुत ही ठंड होती है तो Mike स्पेस ब्लैंकेट पहन लेता है। सॉल को इससे नफरत होती है, अपना ही कोट पहनकर वो सो जाता है। किम बहुत ही वरीड होती है तो Lalo से मिलने वो नेक्स्ट दिन आती है। वो Lalo से पूछती है कि सॉल कहाँ है। Lalo से बोलता है कि तुम्हें कैसे पता है, उसने तुम्हें कैसे बता दिया। किम उसे बोलती है कि मैं उसकी वाइफ हूँ। Lalo भी हंस देता है कि तुम वरीड हो इसलिए पूछ रही हो। Lalo से कहता है कि तुम्हें इसे एक दिन देना चाहिए, अगर वो वापस आ गया तो ठीक है, अगर नहीं आया तो फिर हम कर भी क्या सकते हैं। नेक्स्ट दिन वो फिर से चलने लग जाते हैं। उनके पास पानी कम होता है। Mike सॉल को अपना खुद का पैसा बॉटल में भरने के लिए बोलता है क्योंकि अब उनके पास उतना पानी नहीं होता। वो बहुत ही दूर तक चलते हैं और फिर भी उन्हें फ़ोन पर रिसेप्शन नहीं मिल रहा होता। वो किसी को हेल्प के लिए भी नहीं बुला सकते। अब सॉल अपना पेशेंस खो देता है। उसकी पैसों की बैग होती है वो भी फट चुकी होती है और अब वो आगे नहीं जा सकता, वही पड़ जाता है। Mike फिर उसे मोटिवेट करता है और बोलता है मेरी फैमिली मेरे लिए वेट कर रही है, मेरे फैमिली के लिए मैं जो करता हूँ वो सब करता हूँ, तो इसलिए मुझे अब फिर से उठना है और चलने लग जाना है। सॉल भी इससे मोटिवेट हो जाता है। उसे बहुत ही प्यास लगी होती है तो अपनी पेशाब वो पी लेता है। तो उन्हें दिखता है कि जो आदमी उन्हें ढूंढ रहा होता है उनके पास ही आया हुआ होता है। सॉल Mike को बोलता है कि तुम रेडी रहो। Mike के पास स्नाइपर होती है तो सॉल रास्ते पर जाकर खड़ा हो जाता है। वो आदमी सॉल को कुचल देने वाला होता है और Mike उसे शूट कर देता है। यही एपिसोड खत्म हो जाता है।